हेलो एवरिवन मेरा नाम राजीव है and welcome to this video इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं डिक्सनरी इन पाइथन वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर जुपिटर नोट बुक नहीं पता कैसे system में इंस्टाल करें एजुपिटर नोट बुक का basics नहीं पता तो description में वीडियो का link है उनको जाके देख सकते हो otherwise अगर आप किसी IDE VS code या Atom या Sublime में आप code कर रहे हो तो आप continue कर सकते हो fine so start करते हैं क्या होता है dictionary so definition है आप इसे देख सकते हो dictionary are used to store data values in key value pairs right so basically dictionary use किसलिए होता है data को key value form में store करने के लिए so मैं एक real life example देता हूं right अगर आप real life में देखोगे तो जो भी data होता है न वो key value form में होता है जैसे अगर किसे में student की record की बात करें तो student का record क्या होगा उसका name तो name name then colon उसका name suppose राजीव है राजीव तो इसी तरीके से data होगा न अगर suppose उसका हमें class जानना है तो class suppose class है 12 राइट फिर उसका suppose हमें school name जानना है school name so school name क्या होगा anything suppose is JD तो यहां पर देख सकते हो यह पूरा data key value के form में है यहां पर क्या है name एक key हो गया इसकी value क्या है राजीव अगला key क्या हो गया class इसकी value क्या है 12 अगला key क्या हो गया school name इसकी value क्या है SJD fine तो यह तो एक real life example है कि कैसे हम real life में भी data key value के form में भी होता है so python language में इसी concept को dictionary के form में implement किया गया है कि किस तरीके से data को हम उसको original form में key value के form में store कर सकते हैं किसी data structure के अंदर so I hope इस पहले line का मतलब अब clear हो गया होगा कि dictionary are used to store data values in key value pairs right so अब हम एक dictionary create करते हैं ठीक है so suppose एक student है जो मैंने real life example अभी लिया suppose और record मुझे python में store करना है तो python में record store करने के लिए हम किसका use करेंगे dictionary का so dictionary कैसे create करते हैं so एक मैं variable ले ले लेता हूँ इस student नाम का student assign with अब dictionary create करने के लिए curly braces open close और इसके अंदर दो चीजे होंगी पहला होगा हमारा key जो की double quotation में होगा और दूसरा होगा हमारा उस key का value ठीक है यह भी अगर string है तो double quotation में होगा value और की का value क्या होगा जो भी value हो suppose मैं अपना नाम इस्टोर कर देता हूं राजीव राइट फिर कॉमा कॉमा के बाद अब दूसरा की हमारा क्या होगा सपोज हमारा school name so school name क्या हो जाएगा हमारा name के spelling गज़त हो गई so again colon की के बाद और name हो जाएगा मेरे school का नाम sjd था सेंट जॉन्स देल डवलू so sjd राइट अगें कॉमा थर्ड सपोज हमें class name store करना है so class sorry so class और यहां पर हमारा class क्या हो जाएगा मान लो class है 12th right next और क्या हो सकता है average marks तो की हो जाएगा हमारा average marks और इसकी value हो जाएगी मान लेते हैं हम 67.5 हला कि मेरा इससे भी खराब था बट ठीक है assume कर लेते हैं then is a student intelligent मान लो एक की है जिसमें कोस्चन है कि is student intelligent और इसका answer होगा value होगा या तो true या तो false तो मैं यहां पर दे लेता हूं is student intelligent हला कि यह की ने बहुत बढ़ा हो गया बट ठीक है example के लिए चलेगा ठीक है और इसका math voice को short कर लेता हूं is intelligent कर लेता हूं is intelligent राइट और इसका value हो जाएगा मेरे case में obviously true होगा right so again true क्या है हमारा boolean value है जिसको हम double quotation में नहीं लिखेंगे तो यह हमने create कर लिया अपना dictionary अब देखो इस dictionary में पूरा data हमारा key value के form में store है right तो इस cell को मैं execute कर देता हूं ठीक है मैंने cell को execute कर दिया अब अगर dictionary को access करना है print करना है तो simple print function का use करेंगे print और student राइट अब इसको shift enter देखो मारा output आ गया अब अगर आप Jupyter notebook use कर रहे हो तो कहीं भी आपको data print करना है तो बिना print function यूज किये भी कर सकते हो simple variable नेम लिखो student और cell को run करो output आ जाएगा ठीक है बट अगर VS code या कोई भी IDE यूज कर रहे हो तब आपको print function का use करना ही पड़ेगा तो यह हमारा dictionary हो गया अब suppose dictionary के किसी भी एक key को हमें access करना है तो कैसे करेंगे तो dictionary name student and then हमारा square bracket में key का नाम की का नाम हमेशा double quotation में होगा suppose हमें नेम जानना है student का तो student name shift enter राज्यू अगेन अगर visual studio code या कोई IDE यूज कर रहे हो तो इसको print function के अंदर लिखना होगा ठीक है तो हमारा output आ गया suppose हमें जानना है कि वह यह student intelligent था या नहीं तो student right and then square bracket में is intelligent so run करते हैं से लको true okay so I hope clear हो गया होगा कि कैसे हम dictionary को create करेंगे right दूसरा कैसे हम पूरी dictionary को access करेंगे and third कैसे हम dictionary के किसी एक particular key को access करेंगे right okay अब इसके लाव आप देख सकते हो कि यह definition में second line में दिया हुआ है a dictionary is a collection which is ordered changeable and does not allow duplicates value तो मतलब क्या हुआ तीनों का मतलब समझते हैं dictionary ordered होता है ordered का मतलब कि चाहे आप पूरी dictionary को जितनी बार भी access करो same order में data आएगा जैसे जब dictionary हम create कर रहे हैं तो first number पे name है second number पे school name है third number पे class है then हमारा average marks है then is intelligent तो इसी order में print भी करेगा देखो इसको जितनी बार भी run करो हमेशा first position पे name print करेगा फिर school name फिर हमारा class और फिर average marks और फिर is intelligent हमेशा यही order रहेगा कभी ऐसा नहीं होगा कि school name पहले आ गया name बाद में चला गया second क्या दिया है changeable dictionary जो है changeable है dictionary के किसी भी key की value हम change कर सकते हैं जैसे example suppose हमें name change करना है तो कैसे करेंगे हम लिखेंगे student right square bracket में कौन सा key change करना है name so name और इसमें हम लिखेंगे assign with क्या नया name store करना है suppose Ankita right so Ankita shift enter अब देखो मैं print करता हूं dictionary को so student shift enter अब देखो name change हो गया है name हो गया है Ankita तो ऐसे आप किसी भी key की value को change कर सकते हो so dictionary क्या है changeable है third क्या है does not allow duplicates अब याद रखना dictionary के अंदर same नाम का दो key नहीं हो सकता अगर same नाम का दो की लोगे तो क्या होगा जो सबसे बाद में key होगा वो replace कर देगा उसके पहले वाले को जैसे example लेता हूं यहाँ पर school name स्जेडी है मालो मैं एक और की ले लेता हूं same नाम का s-c-l-n-a-m-e और यहाँ पर मैं school name देता हूं केंद्रिय विद्याले केंद्रिय विद्याले राइट अब मैं shift enter ठीक है सबसे बाद में जो school name आया उस value ने उसके उपर वाले value को replace कर दिया तो duplicates allow नहीं है dictionary में so I hope एक dictionary के basics clear हो गया होंगे अब कुछ चीज़े देख लेते हैं अगर आपको dictionary का length जानना है तो क्या करोगे तो python में एक function है length नाम का यह क्या करता है किसी भी data type का data structure का length बताता है तो अगर आपको dictionary का length जानना है तो इसमें dictionary का नाम pass कर दो ठीक है और यह length क्या करेगा shift enter करते हैं देखो 5 5 यह ना count कर लो यहां देखो 1 2 3 4 5 6 अब आप बोलोगे 6 है बट नहीं python इसको six consider नहीं करेगा क्योंकि दो same है same key name है python सिर्फ बाद इसको इक key को consider कर रहा है और क्यों इसको क्यों कर रहा है इस उपर वाले क्यों क्यों नहीं कर रहा है क्योंकि मैंने अभी बताया अगर same key name multiple time है सो जो सबसे last में जो आएगा उसको consider करेगा ठीक है अभी मैं इसको हटायता हूं ठीक है run करता हूं अब फिर से इस cell को मैं run करता हूं len student देखो अभी भी 5 है ओके अब यह जो अगर आप visual studio code यूज़ कर रहे हो तो इसको आपको इलिए print function का यूज़ करना होगा अगर print करना है तो क्योंकि वहां पर पूरी file को run करना पड़ता है इदे को shift enter ठीक है आप चाहो तो इस data को किसी variable में भी store कर सकते हो जैसे मैं ले लेता हूं len नाम का variable ठीक है और shift enter अब अगर len को मैं print करूं print len तो हमारा length बता देगा आप चाहो तो normally len लिख के execute करोगा तब भी Jupyter notebook में output आ जाएगा ओके इसके अलावा अगर हमें dictionary का type जानना है हमें पता है dictionary है बड़ सपोज आपको type चेक करना है तो उसके लिए python में function है type बिलकुल len की तरह काम करता है इसके अंदर जो भी नाम आप dictionary का पास करोगे उसका type बता देगा तो मैंने पास कर दिया student अब देखो shift enter क्या type आया है date so I hope clear हो गया होगा dictionary क्या होता है कैसे create करते हैं अब एक चीज़ और देख लेते हैं dictionary में important basically dictionary के अंदर जो values है इन values की जगा ज़रूरी नहीं है सिर्फ string या फिर हम या numbers या boolean value ही रखेंगे हम dictionary में value की जगा पूरी के पूरी list या टपल या फिर एक दूसरा dictionary भी store कर सकते हैं जैसे example मैं एक dictionary लेता हूँ people right एक dictionary create करता हूँ और इसमें मैं ले लेता हूँ name ठीक है तो list कैसे बनाते हैं square bracket में अगर नहीं पता list क्या होता है तो description में वीडियो का link है जाके list देख सकते हो so square bracket open close अब इसके अंदर जितना भी नावे store करना है कर लो जैसे अनुज पहला हो गया हमारा दैन अंकित दूसरा हो गया दैन राजीव हमारा third name हो गया यह पूरा list हो गया फिर कॉमा अब अगेन मान लो marks store करना है so marks अगेन है double quotation में होगा so marks अगेन तीन लोग का marks है तो में लिस्ट लेना पड़ेगा so suppose किसी का marks है 56.89 अब इन नंबर है तो double quotation में होगा ने किसी का marks है 34.90 किसी का marks है 67.99 ओके फिर कॉमा अब मान लो हमें average marks store करना है सबका so avg marks m a r k s तो colon अब मान लो सबका marks का average है तुम्हारा 56.67 तो यह हमारा dictionary create हो गया अब अगर आप print करना dictionary को so यह देखो shift enter dictionary हमारा print कर दिया अगर name जानना है तो square bracket में name यह देखो sorry यह क्या हो गया name की मैंने spelling basically गलत दी है so n a m e shift enter देखो आ गया right अब मान लो सिर्फ आपको name में पहला नाम जानना है तो क्या करोगे तो people name और उसके बाद एक और square bracket में basically जो dictionary होता है उसमें index होता है पहले element का index 0 होता है दूसरे का 1 फिल 2 तो आपको मान लो पहला नाम जानना है तो यहाँ पे पास करोगे 0 तो यह देखो क्या होगा shift enter अनुज ठीक है अगर मान लो आपको name में जो list है हमारा name का उसमें आपको one index वारा नाम जानना है तो one pass कर दो तो क्या आगया अंकित उसी तरीके से अगर आपको marks जानना है तो people और यहाँ पे हम marks राइट सो आगया अब मान लो आपको अंकित का marks जानना है तो अंकित वन इंडेक्स पे है तो उसका marks भी इस वार लिस्ट में वन इंडेक्स पे होगा यानि 34.9 तो कैसे करेंगे हम people marks और उसके बाद यहाँ क्या देदेंगे 1 यह देखो अंकित का marks आगया 34.9 तो इस तरीके से डिक्सनरी में हम जो हमारे key की values होती है उनकी जगह हम list को भी रख सकते हैं So I hope clear हो गया होगा कि python में डिक्सनरी क्या होता है और उसके सारे basics मैंने यहाँ पे explain कर दिया So thank you for watching this video अगर इस video ने कुछ contribute किया तो चैनल को subscribe करो और वीडियो को like करो Thank you